Hello, welcome guys to our channel IQ guider. आज हम कर रहे हैं एक वीडियो आपके लिए जिसमें बहुत सारे important constitutional judgement हैं, वो हम बात करेंगे उसके बारे में, क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको बहुत बार बार वो लोग मुझे मैसेज करते हैं कि मैम कौन से मैटर पे हम टाइप करें, मैम कोई इम्पोर्टेंट मैटर आप हमें बता दीजिए जिस पे हमें टाइप करना चाहिए। वैसे तो ऐसा कोई भी इम्पोर्टेंट मैटर नहीं हो सकता। मुझे लगता है ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन आपको टाइप ज़रूर करना चाहिए, पहली चीज़। और बाकी जो जजमेंट्स आपको टाइप करने चाहिए, आप क्या करिए, आपको ऐसा नहीं, क्योंकि इतना टाइम नहीं है हमारे पास। अभी मैं इस बारे में बात करूँगी कि टाइपिंग जो हमारी पोस्टपोन्ड हो गई है वो टाइपिंग कब तक होगी या फिर कब तक होने के चांसेस हैं। और बहुत सारी बात जिन लोगों की टाइपिंग नहीं बढ़ रही है, स्पीड नहीं बढ़ रही है, एक्यूरेसी नहीं इंक्रीज़ हो रही है, तो उस बारे में हम लास्ट में बात करेंगे। जो इम्पोर्टेंट चीज़ जिसके लिए वीडियो मैंने बनाया है उसके बारे में पहले बात करते हैं, ठीक है। पहले हम क्या बात करते हैं कि इलाहाबाद आरओ की जो टाइपिंग है वो किस मैटर पे करनी चाहिए, वो चीज़ हम यहाँ पे जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम चलेंगे अपने गूगल पर, ठीक है। और ये हमने अपना गूगल ऑन कर लिया है। इसमें मैंने आपके लिए सभी कुछ सर्च करके रखा है कैसे कैसे आपको जाना है। पहले मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देती हूँ, फिर आपको मैं जजमेंट्स दिखाऊंगी कौन कौन से जजमेंट्स आपको करने हैं। अभी मैं आपको शो कर रही हूँ कि वो जो जजमेंट्स मैं आपको दिखाने वाली हूँ, जो इम्पोर्टेंट जजमेंट्स हैं जिन्हें आप डाउनलोड करोगे वो कैसे करोगे, ठीक है। वैसे मैं कोशिश करूँगी कि आपको लिंक्स भी प्रोवाइड करा दिए जाएँ, बट अभी फ़िलहाल आपको कैसे करना है। सबसे पहले आप गूगल पे जाओगे, ये इंटरफेस होगा, यहाँ पे आप डालोगे इंडियन कानून ORG, ठीक है। यहाँ पे आप टाइप कर सकते हो इंडियन कानून ORG, ठीक है, डॉट। तो ये इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर खुलकर आएगा। ये खुलकर आया। यहाँ पे जैसे मुझे AK Gopalan, मुझे केस चाहिए AK Gopalan वाला, ठीक है। तो ये सारे केस आपके खुलकर आ रहे हैं। इसको जैसे हम क्लिक करेंगे कोई भी वन, ठीक है, तो क्लिक करने के बाद ये इंटरफेस आपके सामने खुलकर आता है, ये सारा कुछ। अब यहाँ पे आपको क्या कर रखा है, ये अलग डिवाइड कर रखे हैं कि क्या चीज़ आपको, तो यहाँ पे आप प्रिंट भी कर सकते हो, आपको PDF form में चाहिए PDF form, यहाँ से आप जैसे ही क्लिक करोगे वैसे ही ये PDF form में आपके सामने पूरा अपलोड होकर आ जाएगा, ठीक है।
तो ये यहाँ से PDF form में आपके सामने ये अपलोड होकर आ जाएगा। ये मैंने अपलोड करके रखा था, तो यहाँ से आप करोगे। अब क्या करना है, जैसे कि ये मैंने अपना डाउनलोड कर लिया है, तो इसमें ऐसा नहीं है कि पूरा का पूरा ये पूरा केस आपको इसको टाइप करने बैठ गए इसमें, क्योंकि कुछ कुछ इम्पोर्टेंट जजेस के नाम और कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें होती हैं हर एक जजमेंट में। इससे क्या करिए, आप 10 से 20 या 25 एटलीस्ट पेजेस इसके टाइप करिए, और कभी भी एक पेज को सिर्फ एक बार टाइप मत किया करिए अगर आपको अपनी स्पीड एंड एक्यूरेसी बढ़ानी है। और जब तक उसको टाइप करते रहिए अगर कोई पेज है, चलिए मैं टिप्स लास्ट में आपको दूंगी थोड़े से और वो सब एक साथ बात करते हैं। अभी फ़िलहाल हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट चीज़ की तरफ, जो हम कौन कौन से जजमेंट्स आप करने हमें चाहिए, ठीक है। ये बात समझ में आ गई हो कि कैसे आपको ये डाउनलोड करने हैं। यहाँ से एक्चुअल में यहाँ से एक फ़ायदा ये होगा आपको, या यहाँ से डाउनलोड करने पे आपको उस फॉर्मेट में मिलेगा मैटर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बहुत सारे सिंबल्स और बहुत सारी चीज़ों के पीछे पड़े हुए हैं, क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशन या जो भी जजमेंट्स है वो डिफरेंट फॉर्म में भी हैं, मगर हमारी टाइपिंग में ऐसे नहीं आना है, क्योंकि हमारी टाइपिंग में किसी भी तरह की फॉर्मेटिंग नहीं है। एक नॉर्मल फॉर्मेटिंग, अगर फॉर्मेटिंग आप उसको बोलते हैं सिंबल्स लगाने को, ये सब, ये जिस तरीके का मैटर है आपको वो उस तरीके का मैटर यहाँ पे प्रोवाइड है। इसमें ये अच्छी बात है, ठीक है, जिसमें आपका टाइम जो है वो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है, ठीक है। और आपको बहुत सारा मतलब यहाँ पे ऐसा कुछ एक्स्ट्रा दे नहीं रखा है। सबसे अच्छी चीज़ मुझे इसकी लगी, और ये सॉफ्टवेयर, कोई भी सॉफ्टवेयर इसको बहुत आसानी से एक्सेप्ट कर रहा है। चलिए आप चलते हैं हमें कौन से जजमेंट्स करने हैं, ठीक है। ओके, आज अब फिर हम अपनी स्लाइड पर आ चुके हैं और अब आप देखेंगे कौन से जजमेंट्स हमें करने चाहिए, ठीक है। पहले जो मैंने 5 ये जजमेंट्स हैं इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशन, AK Gopalan case 1950 में जो हुआ था, Shankari Prasad case 1951, Berubari Union case 1960, Golaknath case 1967, Kesavananda Bharati case 1973, Indira Nehru Gandhi wise Raj Narayan case 1975, Maneka Gandhi case 1978, Minerva Mills case 1980 और वमन राव केस 1981, शाह बानो बेगम केस, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप कर सकते हैं 1985। अगर आपको ये भी कम लग रहे हैं, इससे भी ज़्यादा आपको करने हैं तो मुझे बता दीजिएगा, मैं आपको फिर से प्रोवाइड करा दूंगी, ठीक है। ओके, अच्छा चलिए अब चलते हैं अपनी टिप्स की तरफ कि हमें क्या करना है, आखिर जो मैटर है उसमें क्या किस तरीके से हम करें ताकि हमारी जो स्पीड है वो इंक्रीज़ हो जाए, ताकि जो हम जो मैटर कर रहे हैं उसमें एक्यूरेसी बढ़ जाए। पहली चीज़, अभी आपके पास टाइम है तो आप बिल्कुल बैक स्पेस को आप ऑफ कर सकते हैं, टाइम है। जैसी ही टाइपिंग की डेट आती है दोबारा से अनाउंस होगी तो विदाउट बैक स्पेस करिए। बैक स्पेस लॉक करने से भी आपकी एक्यूरेसी और स्पीड इंक्रीज होती है, ये कोई भी इसमें डाउट नहीं है, ठीक है। सेकेंडली, आपको क्या करना है, एक ही मैटर को बार बार टाइप करना है, उससे बहुत ही ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज होती है, बहुत ज़्यादा आपकी स्पीड इंक्रीज होती है। ये आप लिख कर रख लीजिए, आपको एक मैटर सिर्फ एक बार टाइप नहीं करना है, बार बार उसको टाइप करना है, ठीक है। इसमें अच्छा, कब तक आपको एक मैटर टाइप करना चाहिए, जो मैं अपने लिए पर्सनली अभी तक यूज़ करती हूँ और स्टार्टिंग से जो मैं टाइपिंग करती थी तो मैंने उस चीज़ को यूज़ किया। अगर मेरी कोई भी जजमेंट, जो भी जजमेंट, कोई भी typing matter है, पहले एसएससी के लिए मैंने किया था, तो एसएससी कोई भी मैटर आता है तो उसमें जो मैटर, अगर उस मैटर में मेरी मिस्टेक्स 10 से ऊपर पहुंच गई तो मैं उसको बार बार उसको करती थी, या मेरी लाइन मिस हो गई या फिर मैंने लाइन रिपीट कर दी या कुछ भी ऐसा अगर मैंने कर दिया तो मैं उसको दोबारा करती ही थी और तब तक करती रहती थी जब तक उसमें बिलो 10 मिस्टेक्स नहीं आ जाती, ठीक है। और अब मेरी अब चॉइस रहती है जब तक मेरी बिलो 5 मिस्टेक्स नहीं आती तब तक करना चाहिए, बट बिलो 10 भी बहुत अच्छा है, मतलब बहुत अच्छा है, एक्यूरेसी बहुत अच्छी है उसमें। 10 मिस्टेक्स इतनी बड़ा बहुत आपके मार्क्स नहीं काटने वाले, 10 मिस्टेक 10 एरर होने से कोई भी इतना बड़ा वो होने नहीं वाला है। अब उसके बाद सेकेंडली जो आपको क्या करना है, जब भी आप टाइपिंग कर लो उसका जो मैटर आपके पास रिजल्ट आता है उस रिजल्ट को आपको बहुत अच्छे से चेक करना है। क्या करना है, बहुत ही अच्छे से उसको चेक करना है ताकि उसमें कोई भी गलती आपसे नहीं हुई हो, या फिर सॉरी जो भी आपसे गलती हुई हो उसको बहुत अच्छे से चेक करना है कि कॉन्स्टिट्यूशन आपसे गलत अगर लिखा गया तो क्यों लिखा गया, उसको आप चेक करिए क्या गलती आप करते हो उसमें, ठीक है। उस वर्ड को आप कोशिश करिए मिनिमम 50 टाइम्स उस वर्ड को नोटपैड पे अलग बार बार टाइप करिए बहुत स्पीड में, ठीक है। कुछ ऐसे कॉमन वर्ड्स होते हैं उसे भी आप बार बार 50 वर्ड्स और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको क्या करना है, बीच में ब्रेक ज़रूर लीजिए। अच्छा, एक चीज़ जो मुझे लगती है पर्सनली, जैसे कि अभी टाइपिंग आपका बीच में काफ़ी टाइम मिल गया है और कब तक होगी अभी हम उस पर डिस्कस करते हैं। टाइपिंग, इसमें टाइपिंग जैसे आपको टाइम मिला है तो इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें आप 2 दिन का ब्रेक लीजिए, बिल्कुल भी टाइप मत करिए। आप देखिएगा आपकी ऑटोमेटिकली स्पीड और एक्यूरेसी इंक्रीज हुई है। जब भी हम बहुत ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेशन लगातार टाइपिंग कर रहे हैं और बीच में अगर हम ब्रेक लेते हैं और उसके बाद अगर हम टाइप करते हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। बाकी अगर आपकी इच्छा नहीं है तो बिल्कुल भी ना करें, बट मुझे ऐसा लगता है और मैंने काफ़ी बार इसको देखा भी है, बहुत अच्छा रिजल्ट इसका रहता है, तो आप इसको कर सकते हैं। अब प्रॉब्लम है लोगों को जिनको लग रहा है कि आखिर टाइपिंग होगी कब, जो हमारी टाइपिंग पोस्टपोन्ड हो चुकी है वो टाइपिंग कब होने वाली है। तो उसके बारे में इशू ये है कि अभी तक तो उसमें कुछ डिसाइड नहीं हो पा रहा है। आज एक काउंसिल मीटिंग बैठी थी उसके लिए और अभी तक उसका कोई फाइनल रिजल्ट हम तक पहुंचा नहीं है। बट मोस्ट प्रोबेबली ये जो टाइपिंग होनी चाहिए वो अगस्त लास्ट वीक या सितंबर फर्स्ट वीक में आपकी हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करते रहना है, बिल्कुल भी इसको आपको भूलना नहीं है और छोड़ना नहीं है। और किसी जिस एग्ज़ाम में आप प्रिपेयर कर रहे हो, आप हाफ टाइम इसको और हाफ टाइम किसी एग्ज़ाम को दे सकते हैं अगर आप किसी एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। ऑलमोस्ट सारे ही एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो चुके हैं, तो आप इसको बिल्कुल भी मिस ना करें, ठीक है। आपको क्या करना है भाई, अच्छे से पढ़ाई करनी है और बेहतरीन जॉब लेकर जानी है। तो ठीक है, फिर आप फिर से मिलते हैं किसी इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ और बहुत ही जल्दी मैं आपको फिक्स जो एक्सपेक्टेड डेट है वो आपके साथ शेयर करूँगी, मे बी कल और मे बी परसों। जब तक ये मुझे एकदम वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है तब तक मैं चाहती हूँ कि आपको ये चीज़ें डिस्कस ना करी जाएँ। तो इसके लिए मैं ज़रूर आपको करूँगी। और आपको इसके लिए क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारे वीडियो को लाइक भी करना है, ठीक है। Thank you for watching this video.